Hello friends, welcome to my channel NEEMA'S CORNER और मैं हूं neema। आज मैं आपसे बात करने वाली हूँ गुस्से के बारे में। भाई गुस्सा तो सबको आता है, आपको भी आता होगा, मुझे भी आता है। एक कमेंट मेरे पास पिछले कई वीडियोस में आ रहा है कि मैम गुस्से के ऊपर वीडियो बना दीजिए कि कैसे हम अपने गुस्से को Control कर सकते हैं। देखिए गुस्सा आने में और गुस्सा दिखाने में, एक्सप्रेस करने में बहुत अंतर होता है। मैं आपको एक एग्जाम्पल देती हूँ। मान लीजिए मैं ऑफिस में जॉब करती हूँ, मैं ऑफिस गई बहुत अच्छे मूड में, पर मेरी बॉस मेरे पास आई और चिल्लाने लग गई, तुमने ये नहीं किया, तुमने ये गलत किया है, तुमने ऐसा किया है, वैसा किया है। और हो सकता है कई बार आपके ऊपर भी ऐसा ही होता हो, बिना किसी गलती के भी हम पे बॉस चिल्लाने लग जाता है। मे बी वो घर की फ्रस्ट्रेशन निकालते हैं, जैसे कि सब लोग बोलते हैं ये घर पे बात सुन के आया है ना इसलिए ये हम पे गुस्सा निकाल रहा है। तो मे बी ऐसा हो सकता है, बट क्या आप उनसे भिड़ जाएंगे? नहीं भिड़ते, क्योंकि मुझे पता है कि भाई मुझे कितना भी गुस्सा आ रहा है, मुझे अपनी बॉस से लड़ाई नहीं करनी है, नहीं तो मेरी नौकरी तो अभी चली जाएगी। ऐसा ही होता है घर में भी, भाई इन लॉज से कुछ बहस हुई, हस्बैंड से कुछ बहस हुई, हम नहीं भिड़ते हैं ये सोच के कि भाई घर की शांति खराब हो जाएगी, अगर वो भी चिल्ला रहे हैं मैं भी चिल्लाने लग जाऊंगी तो झगड़ा बढ़ा के क्या फायदा। कितना भी गुस्सा आ रहा होता है हम शांत हो जाते हैं। पर ऐसा तब नहीं होता है जब मेरी कभी मेरी मेड से झगड़ा हो या मेरी कभी मेरे बच्चों से झगड़ा हो, क्योंकि मुझे पता है भाई ये कुछ ज्यादा ये मेरा बिगाड़ नहीं सकते हैं। तो हमेशा क्या होता है ना कि गुस्सा आपको हमेशा आएगा, पर आप एक्सप्रेस तभी करोगे जब आपको पता है कि सामने वाला आपका कुछ बिगाड़ नहीं सकता। मतलब चाहे मेरे बच्चे हों, चाहे वो कोई दूसरा हो, चाहे वो कोई आउटसाइडर ऐसा हो जो मेरा कुछ बिगाड़ नहीं सकता है। तो गुस्सा आता सबको है, बट वो एक्सप्रेस कैसे करते हैं ये डिपेंड करता है। तो कहने का मतलब ये है भाई गुस्सा आना बहुत स्वाभाविक है, बट गुस्से को एक्सप्रेस आप कब करते हो ये बिल्कुल आपके हाथ में होता है। मतलब ऐसा नहीं है कि मुझे गुस्सा बहुत आता है तो मैं सामने वाले का सर फोड़ दूंगी या मैं सामने वाले से लड़ाई कर लूंगी, नहीं। गुस्सा आता है तो उसे अपने तक सीमित रखिए। देखिए कितना होता है ऐसा कि भाई मुझे बहुत गुस्सा आ रहा है तो मैं अपने आप को चोट पहुंचा रही हूँ, ऐसा नहीं होता है ना, क्योंकि मुझे पता है भैया दर्द तो मुझे ही होगा, बट हम सामने वाले की पिटाई करने पे तैयार रहते हैं क्योंकि तब मुझे दर्द नहीं होता है। कभी कोशिश कीजिए कि जब आपको गुस्सा आ रहा है ना तो अपने ऊपर भड़ास निकालने की कोशिश कीजिए। अब ये भड़ास भाई ऐसा नहीं है कि अपने आप को हथौड़े से मारना शुरू कर दीजिए, अपने में इंप्रूवमेंट कीजिए। किसी ने आपको कुछ बोला है कि यार तू तो कुछ कर ही नहीं सकता या तू तो कुछ कर ही नहीं सकती, इससे अच्छा होगा कि गुस्सा करने से अच्छा है कि आप अपने में इंप्रूवमेंट कीजिए। एक जगह पे मैंने पढ़ा था कि जब भी आपको गुस्सा आए ना तो अपने आप को रिलैक्स करने के लिए आप रिवर्स काउंटिंग पढ़ सकते हैं या टेन तक काउंटिंग पढ़ लीजिए, आपका गुस्सा शांत हो जाएगा। ऐसा इसलिए बोला जाता है कि जो गुस्सा होता है ना वो सिर्फ पाँच सेकंड के लिए आता है, जो बिल्कुल पीक पे होता है ना गुस्सा वो सिर्फ पाँच सेकंड के लिए होता है, पाँच सेकंड बाद वो धीरे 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 शांत होने लगता है। आपके माथे पे जो ये शिकन आ जाती है ना, इसको आप जैसे ही हटाएंगे आपका आधा गुस्सा तो ऐसे ही खत्म हो जाएगा। मतलब चेहरे पे इस तरीके से शिकन नहीं होनी चाहिए, शांति वाले एक्सप्रेशंस होने चाहिए, इससे आपका आधा गुस्सा खत्म हो जाएगा। तो एक बात का ध्यान हमेशा रखिए कि गुस्सा हर इंसान को आता है, दिक्कत है उसको गलत तरीके से एक्सप्रेस करना। बात कीजिए, एक्सप्रेस कीजिए, समझाने की कोशिश कीजिए, बात करने की कोशिश कीजिए, लड़ने की कोशिश मत कीजिए। देखिए आप भी लड़ेंगे, सामने वाला भी लड़ेगा, तो वो कभी गुस्सा खत्म तो होगा नहीं, वो और दो बातें निकलेंगी और दो बातों से लड़ाई होगी। तो गुस्सा करने से अच्छा है कि आप बैठ के आराम से बात कीजिए।
तो कहने का मतलब ये है कि गुस्सा हम तभी एक्सप्रेस करते हैं जब मुझे पता है भाई सामने वाले का पलड़ा हल्का है, मेरा पलड़ा भारी है, मतलब मैं अपने से कमज़ोर के ऊपर ही गुस्सा निकालूंगी। मुझे पता है भाई ऑफिस में अगर गुस्सा निकालूंगी तो बॉस नौकरी ले लेगा, या सास ससुर से करूंगी या हस्बैंड से लड़ाई करूंगी तो फिर भाई झगड़ा हो जाएगा घर में। मैं गुस्सा किस पर निकालूंगी? अपने बच्चों के ऊपर। और बच्चों के ऊपर जो गुस्सा निकालते हैं ना, वो मेरे हिसाब से बहुत गलत काम करते हैं। उम्मीद करती हूँ अगर ये वीडियो आपके लिए यूज़फुल रहेगा, थोड़ी सी भी आपको इससे हेल्प हुई है तो इसे लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। Thank you, thanks for watching.